मारिक पूर पेश्वा के दिवान राधा गोविंद अवस्थी के तीसरे भाई मारिक गोविंद की जायजात के नाम पे मारिक पूर रखा गया 1818 में इसका निर्माड हुआ ये 84 गाउं की एक जागीर थी जिसकी बाउंडरी रीवा राज्य के धवाउडा में लगती थी और मारिक गोविंद जो हैं वो एक बड़े योग यवेक्ति थे इनकी शहादत मारिक पूर के घेरे में ही हुई थी और इनका एक बड़ा इंपोर्टन फैक्ट ये है कि मारिक गोविंद की जो शादी हुई थी वो डबाउरा में रणजीत राय दिक्षित नाम के एक राजा थे उनकी बहन से हुई थी तो ये दोनों आपस में भी रिष्टेदार थे और 1857 की करांती में इन दोनों लोगों ने मतलब दोनों क्यों कहें पूरे परिवार ने लोगों ने बड़ा महत्पून बलिदान दिया है